तो भाई बनारस की गलियों में घूमते हुए दस असुमेद घाट पे जा रहे थे तो वहां पे मिले हमें एक भाईया तो हमने एक चीज देखी यार कुछ इस्पेसल सा दिखा हमने भी पूछा और बहुत सारे लोगों ने पूछा यह आइटम है क्या तो भाईया से जानते क यह ने पाल से आता है था हम लोग नेपाल से अबलोग से लेकर इसका चाहिसका थटी रुपी साइज इस मौल साइज है यह बड़ा तो इसमें से छीलके निकला दोटा आप जो देंगे उठाके ओखांटा जितना मुखी निकल यह एक से लें जल्दी मिलेगा नहीं और उसके बाद कौन सा उसके बाद तो कोई साब उठा लेजिए वह सबसे निकलेगा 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 अच्छा आप इतने साल से बेच रहे हैं एक मुखी निकला है किसी का निकला है चार निकला है नौ निकला है कितना कि दरा नौ नौ कि निकला है n10 नन न पूंध्य है मैं उसे में इसलोज आ करी इस यह हैं निकला करेंarti यह देखिए दस मुखी निकला हुआ इसी में से इसी विदाओ जैसे यह सब यह खराब है इसमें से वह खराब नहीं हम तो एक फल उठा लेते हैं तो यह आप बावा कासी नात की क्रपा से तो देखते हैं इसमें से क्या निकलने वाला है यह बोले वावा की जै काशी विश्वनात की अब देखते जाई इसमें से कितना मुखी निकलेगा तो ज्यादा हाट नी होता भी है नहीं ज्यादा हाट नियुक्त और यह चिलके रेडियो हो गया यह कुस्पूसी आरी इसी में से आरी है इसमेल आती है ना यह पंच मुखी निकल आए क्या वाद है तो बावा काशी विश्वनात का अशरवाद मिल गया है और यह पंच मुखी रुद्राच निकला आए तो बोलो बावा काशी विश्वनात की जय है यह देगे भाई रुद्राच निकला आए पंच मुखी और यह ने कर दिया पैक और यह आगे हमारे हाथ तो यह आगे हमारा काशी विश्वनात की का आप